आज ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच विश्व कप मुकाबला है। भारत के लोगों को इंतजार है कि कब भारत जो है इतिहास रचेगा। इसी को लेकर हमारे सहयोगी ओमशील ने लोगों से बात की, सुनिए क्या कुछ कहा लोगों ने।
कुछ युवा साथी भी हैं, हम उनका भी मिजाज जान लेते हैं। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के मैच में क्या कुछ रहने वाला है, क्या लगता है कि किसका बल्ला हावी रहेगा आज?
मुझे लगता है विराट कोहली और रोहित शर्मा बहुत अच्छी पारी खेलेंगे और उनकी पार्टनरशिप अच्छी होगी। और जहाँ तक बात है बैटिंग की, बैटिंग मुझे लगता है कि अच्छा स्कोर बनाने की कोशिश करेगी, फर्स्ट इनिंग्स होगी तो। और चेस करने की बात है तो कोहली तो है ही मास्टर, तो वो तो चेस में किंग है। और रोहित शर्मा भी अच्छा कंट्रीब्यूशन करते हैं, वो भी अच्छा कंट्रीब्यूशन करेंगे।
बिल्कुल, अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो ऑस्ट्रेलिया की टीम को भी हम कम नहीं आंक सकते हैं, क्योंकि चाहे हम वो मैक्सवेल हो या फिर तमाम जो उनके प्लेयर हैं वो भी कहीं ना कहीं फॉर्म, अच्छे फॉर्म में हैं, तो उनको भी हल्के में लेना मुझे नहीं लगता सही होगा।
जी बिल्कुल, अभी जैसे हमने देखा था वो अफ़गानिस्तान वाले मैच में मैक्सवेल ने अकेले ने 200 रन मार के जिता दिया था, तो ऑस्ट्रेलिया को अंडर एस्टिमेट तो नहीं कर सकते। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट भी बहुत अच्छा खेले थे, बॉलिंग बहुत अच्छी थी। बैटिंग की जहाँ तक बात है, मैक्सवेल है और ओपनर्स भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो मैच बहुत टफ रहेगा, वन साइडेड मैच तो नहीं होगा मेरे ख्याल से।
क्या लगता है बॉलिंग में किसका, कौन हावी रहने वाला है, शामी या फिर सिराज?
और जैसे हमने देखा है कि शामी तो सारे रिकॉर्ड्स तोड़ ही चुके हैं, तो मुझे लगता है कि शामी काफ़ी अच्छा खेलेंगे। और हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि हमारा बॉलिंग लाइनअप बहुत अच्छा है, तो मुझे लगता है शामी है, बुमराह है, और मेरे हिसाब से बॉलिंग में तो हम डोमिनेट डोमिनेट करते ही हैं। और हमने काफ़ी सारे मैचेस में ये भी देखा है कि सिर्फ बॉलिंग पावर की वजह से हमने काफ़ी सारे मैचेस टर्न अराउंड किए हैं। तो I think bowling lineup हमारा बहुत अच्छा है, चाहे शामी हो, बुमराह हो, कुलदीप भी अगर खेलते हैं तो वो, तो I think bowling lineup बहुत अच्छा है। और जहाँ तक बैटिंग की बात है तो श्रेयस अय्यर की परफॉर्मेंस काफ़ी टाइम से हम देख रहे हैं कि वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। विराट
शुभमन गिल की हम भी हम बात कर सकते हैं, क्योंकि वो भी लगातार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं,
नंबर वन ओडीआई में भी चल रहे हैं। तो I think हमारा बैटिंग और बॉलिंग दोनों लाइनअप बहुत ही अच्छा है, और बॉलिंग लाइनअप मुझे थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी लगता है। और विराट कोहली जैसे कि वो इतने अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं और उनका कमबैक इतना अच्छा रहा भी है, तो I guess bowling line batting lineup भी हमारा बहुत अच्छा है। विराट कोहली को देखने में मज़ा आएगा, रोहित शर्मा एक अच्छा स्टार्ट देंगे और श्रेयस अय्यर, स्काई सब हैं, तो I think.
अगर हम स्पिन स्पिनर स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स में क्या लगता है, जडेजा मतलब उस पिच पर अगर स्पिन काम करेगा तो कौन हावी रहने वाला है, जडेजा रहेगा रहेंगे या फिर किसकी बॉलिंग रहेगी हावी?
स्पिनर्स का तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा मेरे ख्याल से। कुलदीप यादव ज़्यादा अच्छा करेंगे क्योंकि वो बहुत टाइम से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं और उनका कमबैक हुआ है। वो 2019 में भी बहुत अच्छी बॉलिंग किए थे, अभी भी बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। और जडेजा भी बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, तो स्पिन स्पिनर्स वाला डिपार्टमेंट तो बहुत स्ट्रॉन्ग है अभी इंडिया का, बट मेरे को लगता है कुलदीप यादव ज़्यादा विकेट लेंगे इस मैच में।
क्या लगता है इस बार दिवाली आज बनेगी?
आज दिवाली बनेगी बिल्कुल, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहेगी, जीतेगी इंडिया पूरा अच्छे से मस्त, मतलब 12 साल बाद इंडिया वर्ल्ड कप जीतेगी और पक्का जीतेगी। पिछले साल सेमीफाइनल में रह गए थे, इस बार फाइनल्स तक पहुंचे तो जीतेंगे पक्का।
चलिए, तो देखिए युवाओं में भी खासा उत्साह है और जोश से भरे हुए हैं कि ये मैच भारत को ही जीतना है। अब ये तो फैसला अब जब मैच शुरू हो जाएगा तब होगा, जब मैच का परिणाम आएगा तब होगा। तब तक के लिए हमें दीजिए पर्सन विवेक के साथ।